Welcome to LearningTube channel. आज Number system में हम लोग digital sum के बारे में पढ़ने वाले हैं और remainder theorem के बारे में पढ़ने वाले हैं। ये digital sum क्या करता है, हमारा जो कैलकुलेशन होता है उसको बहुत आसान बना देता है। यानी जब हम लोग बड़ा बड़ा कैलकुलेशन जहाँ पे आ जाता है सवाल बना बनाने के टाइम, तो उस समय जो बड़ा कैलकुलेशन था उस कैलकुलेशन को ये digital sum इजी बना देता है। तो सबसे पहले हम लोग digital sum के बारे में पढ़ लेंगे, उसके बाद हम remainder theorem भी पढ़ेंगे। तो आइए देखते हैं digital sum के बारे में क्या है digital sum. Digital sum में क्या करना रहता है कि जैसे अगर मान चलिए फोर सेवन एट कहीं पे आपके पास दिया गया है, तो digital sum निकालना है, तो इसका मतलब इस सारे डिजिट को एक सिंगल डिजिट में कन्वर्ट करना है। अगर हम सारा डिजिट को जोड़ेंगे तो सात चार ग्यारह और आठ उन्नीस, ग्यारह आठ उन्नीस हो गया, तो नौ एक दस। यानी जब तक ये सिंगल डिजिट में कन्वर्ट ना हो जाए तब तक हम क्या करेंगे, इसको ऐड करते रहेंगे। फिर एक जीरो एक हो गया, ठीक है। तो digital sum में क्या करना रहता है कि यानी सबको जोड़कर एक सिंगल डिजिट में, यानी यूनिट सिंगल डिजिट में कन्वर्ट करना रहता है, ठीक है। जैसे बाकी हम लोग सवाल के माध्यम से समझेंगे इसका यूज कहाँ कहाँ होता है, अभी थोड़ा सा इसका बेसिक जान लेते हैं। जैसे अगर सत्ताईस पचासी दिया गया, अंठावन दिया गया, इसका अगर digital sum निकालना है तो दो तरीके से निकाल सकते हैं, यानी सात दो नौ पाँच चौदह आठ बाईस, टोटल बाईस हो रहा है। ये सिंगल डिजिट में नहीं कन्वर्ट हुआ तो फिर इसको कन्वर्ट करेंगे तो दो दो चार, यानी इसका जो digital sum होगा वो चार हो जाएगा। तो पहला तरीका ये होगा कि आप सबको जोड़ सकते हैं। दूसरा तरीका आपके पास हो जाएगा, अगर इस संख्या का योग अगर नौ हो रहा है तो आप उसको जीरो मान सकते हैं, ठीक है। यानी संख्या का योग अगर नौ हो रहा है digital sum में तो उसको हम जीरो मान सकते हैं। तो अगर यहाँ पे देखें तो सात दो नौ हो रहा है तो इसको जीरो हटा देते हैं, तो आठ पाँच तेरह, तो इसका जो अगर हम डिजिट का सम करेंगे तो तीन एक चार, पहले भी चार आया था और अभी भी चार आ रहा है। तो हम जहाँ भी अगर नौ का बात आए तो हम वहाँ उसको जीरो मान सकते हैं। जैसे अगर यहाँ पे डिजिट का सम उन्नीस आया था तो हम इस नौ को अगर हम जीरो मान लेंगे तो हमारे पास भी digital sum एक बचा और यहाँ भी digital sum मेरे पास एक ही था, ठीक है। तो संख्या जहाँ भी अगर नौ आए तो हम क्या करेंगे, उसको जीरो मान लेंगे, ठीक है। अब देखते हैं इसका यूज कैसे करना है, कुछ सवाल के माध्यम से देखते हैं इसका यूज कैसे करना है। जैसे अगर हमें इतना बड़ा कैलकुलेशन दे दिया है, ये सवाल दे दिया बनाने के लिए, ये सवाल, तो इस सवाल को अगर हम बनाएंगे तो मिनिमम दो से तीन मिनट लग जाएगा। पर पहले इसको हम प्लस करना है, फिर इसको प्लस करना है, फिर माइनस करना है। तो अगर हम digital sum के माध्यम से अगर हम इसको बनाएंगे तो बहुत ईजी वे में बन जाएगा। कैसे बनेगा वो देख लेते हैं। जैसे सात एक आठ, सात पंद्रह, सात बाईस, यानी इसका digital sum बाईस आया, यानी दो दो चार आ गया, यानी इसका digital sum कितना आ गया चार। इसका digital sum निकालते हैं, तीन दो पाँच चार नौ, हम बोले थे अभी कि नौ अगर आ जाए तो उसको जीरो मान लेंगे, तो तीन दो पाँच चार नौ ये जीरो हो गया और ये नौ जीरो हो गया, तो ये जीरो हो गया, चार माइनस जीरो।
फिर अगर इसका बात करें तो पाँच चार नौ, नौ को जीरो मान लेते हैं, तीन एक चार यहाँ बचा, यानी माइनस चार प्लस छः पाँच ग्यारह, छः पाँच ग्यारह दो तेरह और तीन सोलह, यानी छः एक सात हो गया, यानी इसका digital sum सात हो गया। अगर हम अब कैलकुलेशन करते हैं तो चार प्लस सात ग्यारह, ग्यारह में से चार गया सात, यानी इस सब का digital sum जो है वो सात आ रहा है। तो ऑप्शन में भी हम देखेंगे कहाँ पे डिजिट को सम करके सात आ रहा है। अगर हम ए नंबर ऑप्शन लेते हैं तो सात चार ग्यारह छः सत्रह, तो अगर हम डिजिट को सम करेंगे तो ऑप्शन नंबर ए में आठ आ रहा है, तो यहाँ पे हम जबकि हमें सात चाहिए तो ये ऑप्शन नहीं हो सकता। अगर हम इसको देखें तो छः चार दस छः सोलह, तो यानी इसके डिजिट का जो सम है वो कितना आ रहा है, सात आ रहा है, तो यानी ये ऑप्शन हो सकता है। अगर हम यहाँ देखें तो इस नौ को हटा देते हैं तो सात चार ग्यारह छः सत्रह, यानी सात एक आठ, यानी यहाँ पे डिजिट का सम आठ हो रहा है, यानी ये भी ऑप्शन नहीं हो सकता है, हमें डिजिट का सम सात चाहिए। यहाँ अगर देखें तो चार एक पाँच, सात पाँच बारह छः अठारह, यानी अठारह को क्या लिख सकते हैं, आठ एक नौ, यानी नौ जीरो, यानी इसका डिजिट का सम जीरो आ रहा है, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। यानी पाँच दो सात सात सोलह छः बाईस, यानी डिजिट का सम चार आ रहा है, जबकि हमें डिजिट का सम सात चाहिए था। तो जो इसका एक ही आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तो इस तरीके से हम देखें कि हमें इस digital sum में ना ज़्यादा गुना करना पड़ रहा है, सॉरी ना ज़्यादा जोड़ना पड़ रहा है, ना ज़्यादा घटाना पड़ रहा है। फिर हम एक और सवाल देखते हैं। चलिए एक और सवाल देखते हैं। इस सवाल में अगर हम डिजिट का सम निकालेंगे तो तीन दो पाँच, पाँच आठ पाँच तेरह, एक काम करते हैं जहाँ पे डिजिट का सम नौ हो रहा है उसको जीरो बना देंगे, जैसे सात और दो नौ हो जाएगा तो ये जीरो कर देते हैं इसको, आठ तीन ग्यारह हो गया, तो ग्यारह को हम क्या लिख सकते हैं, एक प्लस एक दो, यानी इसके डिजिट का सम दो हो गया, माइनस तीन दो पाँच एक छः प्लस नौ आठ नौ को तो हम जीरो बना देंगे तो यहाँ बच जाएगा आठ is equal to, यहाँ पे जो संख्या है इसके डिजिट का सम हम मान लेते हैं कि एक्स है, डिजिट का सम यहाँ पे एक्स था, तो माइनस पाँच चार नौ यानी ये जीरो हो जाएगा, बचेगा एक, प्लस ये नौ जीरो हो गया, पाँच चार नौ ये भी जीरो हो गया, तो यहाँ पे जीरो आ जाएगा, यानी आठ दो दस में से छः गया चार, और ये माइनस इधर आएगा एक, तो एक्स is equal to क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। यानी ये वाट के स्थान पे जो संख्या आएगा उसके डिजिट का सम कितना आ गया, पाँच आ गया। तो हम ऑप्शन चेक कर लेते हैं कहाँ पे डिजिट का सम पाँच हो रहा है, तो दो दो चार, चार आठ चार बारह, यानी यहाँ पे डिजिट का सम तीन हो रहा है, बारह, क्योंकि हम लोग सिंगल डिजिट में कन्वर्ट करते हैं। अब यहाँ देखते हैं चार दो छः तीन नौ, यानी ये जीरो हो गया, तो डिजिट का सम यहाँ पे चार हो रहा है, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। अब आते हैं चार दो छः चार दस चार चौदह, यानी यहाँ पे डिजिट का सम पाँच हो रहा है, तो इसका जो आंसर होगा वो सी हो जाएगा। चाहे तो आप इसको कैलकुलेशन करके देख सकते हैं, ठीक है। तो हम बड़ा बड़ा सवाल में भी यूज करेंगे, लेकिन फिलहाल अभी छोटा छोटा सवाल के माध्यम से इस digital sum को समझ रहे हैं।
जैसे ये सवाल देखें तो इस सवाल में क्या करेंगे, अगर हम इस नौ को हटा देंगे तो यहाँ पे जो आएगा छः एक सात हो जाएगा, डिजिट का सम सात गुना। इस नौ को हटा देंगे तो ये डिजिट का सम कितना हो जाएगा सात। तो digital sum में पॉइंट मायने नहीं रखता है, पॉइंट से कोई लेना देना नहीं रहेगा, पॉइंट को इग्नोर करके चलना है, ठीक है। और ये digital sum प्लस माइनस और मल्टीप्लाई, ये तीन चीज़ में काम करेगा। डिवीजन जब आएगा तो डिवीजन के लिए एक स्पेशल रूल होता है, वो रूल भी बता देंगे। फिलहाल में प्लस माइनस और मल्टीप्लाई में हम लोग कैसे यूज करेंगे वो देखते हैं। अब आते हैं, ये सात हो गया इसका डिजिट का सम, प्लस चार एक पाँच यानी इसके डिजिट का सम पाँच हो गया, गुना यहाँ पे चार एक पाँच, यहाँ भी डिजिट का सम पाँच हो रहा है, माइनस आठ दो दस, दस में डिजिट का सम एक हो जाएगा, और यहाँ पे नौ को इग्नोर कर देते हैं, छः एक सात यानी गुना सात, तो यहाँ पे कितना हो गया उनचास, यानी उनचास में हम नौ को इग्नोर करेंगे तो चार हो जाएगा, प्लस पच्चीस पच्चीस यानी पाँच दो सात यानी पच्चीस आ गया, तो पाँच और दो सात हो जाएगा डिजिट का सम, माइनस सात। अब ये दोनों सात कैंसिल होगा तो टोटल डिजिट का जो सम आया वो कितना आ गया, चार आ गया। अब हम ऑप्शन चेक कर लेंगे कि ऑप्शन में कहाँ पे डिजिट का सम चार आ रहा है। अगर ऑप्शन ए चेक करें तो सात चार ग्यारह, छः सत्रह चार इक्कीस, यानी दो एक तीन ही हो रहा है यहाँ पे। यहाँ चेक करें तो आठ चार बारह, छः अठारह, चार बाईस, यानी दो दो चार हो रहा है, यानी ये ऑप्शन हो सकता है। अगर आगे देखें तो चार चार आठ छः चौदह, यानी यहाँ पे डिजिट का सम पाँच हो रहा है, ये ऑप्शन नहीं होगा। और छः दो आठ दो दस, आठ अठारह, आठ एक नौ, यानी यहाँ डिजिट का सम जीरो हो रहा है, तो एक ही ऑप्शन बी मिला, तो यानी जो आपका आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तो डिजिट का जो सम होगा उसी को digital sum बोला जाता है। अब जैसे अगर मान चलिए कहीं पे कैलकुलेशन करके माइनस चार आ जाता है, तो कैलकुलेशन करके अगर कहीं पे भी माइनस चार आए तो ये माइनस चार digital sum नहीं होगा। हम क्या करेंगे, इस माइनस चार को नौ में से घटा देंगे तो पाँच आएगा, तब हमें ऑप्शन में digital sum पाँच ढूंढना पड़ेगा। अगर इसका कैलकुलेशन करके अगर माइनस चार आ जाता तब हम माइनस चार digital sum नहीं ढूंढते, हम इस चार को क्या करते हैं नौ में से घटा देते हैं तो पाँच आता, तब हम ऑप्शन में पाँच digital sum ढूंढ देते हैं। जैसे एक सवाल और देख लेते हैं, यहाँ पे पाँच एक छः छः बारह यानी दो एक तीन इसका digital sum हो गया, गुना एक एक दो माइनस तीन तीन छः तीन नौ, यानी ये तो जीरो हो जाएगा, ये जीरो और जीरो का अगर हम इससे गुना करेंगे तो ये जीरो ही होगा, प्लस दो दो चार बराबर, यहाँ पे वाट का स्थान का हम digital sum मान लेते हैं एक्स था, गुना एक एक दो, ठीक है। तो अब ये आ गया तीन दूना छः प्लस चार is equal to x गुना दो, तो यानी छः चार दस बट्टा दो, यानी ये क्या आ गया एक्स, ठीक है।
तो दस बटा दो आ गया तो दो से कितना बार में कट जाएगा, पाँच बार में कट जाएगा। तो पाँच बार में अगर कटेगा तो digital sum हमें पाँच ढूंढना है। तो यहाँ ऑप्शन हमें पता है कि ये आंसर है इसका, तो हम देख लेते हैं क्या इसका डिजिट का सम पाँच हो रहा है। जैसे सात दो नौ जीरो कर देते इसको, पाँच चार नौ ये भी जीरो कर देते तो चार एक पाँच बच गया। ठीक है, तो यहाँ पे भी डिजिट का सम पाँच हो रहा है। यहाँ पे एक रिस्ट्रिक्शन है कि जैसे हम बोले थे कि digital sum का यूज हमें डिवाइड में नहीं करना है, यहाँ कट गया तो ठीक है, डिवाइड में नहीं करना है तो यहाँ पे एक्स इक्वल टू कितना आ गया, दस बटा दो। तो जब भी मान चलिए यहाँ पे तो कट गया, अगर नहीं कटता तब हम क्या करते हैं, तब कुछ नहीं करना था। अगर मान चलिए अगर दस बटा दो की जगह अगर हमारे पास दस बटा सात आ जाता, दस बटा सात आ जाता, तो क्या हम इसका digital sum निकालते हैं? तब हम कैसे निकालते हैं वो देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे दस बटा दो था, हम मान लेते हैं कि अभी नहीं कट रहा है, ये दस बटा दो नहीं कट रहा है, तब हम digital sum कैसे निकालेंगे? तो हम क्या करेंगे, नीचे जो है उस संख्या से गुना करने की कोशिश करेंगे जो इसको एक बना दे। तो अगर हम पाँच से गुना करेंगे तो पाँच दूना दस, तो यानी नीचे एक आ जाएगा। तो अगर हम नीचे पाँच से गुना करें तो ऊपर भी पाँच से गुना करेंगे तो हमारे पास कितना आ गया, पचास बट्टा दस। अब नीचे डिजिट का सम एक हो गया, ऊपर डिजिट का सम पाँच हो गया। तो इसका मतलब हमें डिजिट का सम कितना ढूंढना है, पाँच ढूंढना है। तो यहाँ मेरे कहने का मतलब था कि अगर कभी भी संख्या नहीं कटे तो हम क्या करेंगे कि उस संख्या से मल्टीप्लाई करेंगे कि उसके digital sum नीचे वाला का एक आ जाए। कुछ एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे मैं अगर नीचे चार आ जाता तो हम क्या करते उसको सात से गुना कर देते, यानी सात चौका अट्ठाईस हो जाता, तब digital sum आठ, आठ दो दस यानी एक हो जाता। अगर नीचे चार रहे तो हम सात से ऊपर नीचे गुना कर देंगे तो digital sum एक हो जाएगा। या अगर नीचे सात रहे तो हम क्या करेंगे, चार से ऊपर नीचे गुना कर देंगे तो digital sum एक हो जाएगा। ये तो चार वाला बात हो गया। अगर नीचे पाँच रहे तो हम उसको क्या करेंगे, दो से गुना कर देंगे ताकि पाँच दूना दस यानी digital sum एक हो जाए। या नीचे दो रहे तो हम क्या करेंगे, पाँच से गुना कर देंगे और पाँच रहे तो दो से गुना कर देंगे। तो इसको भी हम लोग ध्यान में रखेंगे। अगर डिवीजन डिवीजन का जहाँ बात आए तो चार रहेगा तो हम सात से गुना कर देंगे ऊपर नीचे, और पाँच रहेगा तो ऊपर नीचे दो से गुना कर देंगे, या सात रहेगा तो चार से ऊपर नीचे गुना कर देंगे, या दो रहेगा तो पाँच से ऊपर नीचे गुना कर देंगे। अब जैसे यहाँ पे आते हैं, इकतीस परसेंट ऑफ टू हंड्रेड सिक्सटी गुना वाट के जगह पे हम digital sum एक्स मान लेते हैं, इतना दिया गया है। तो सबसे पहले हम आते हैं यहाँ पे तीन एक चार गुना छः दो आठ इजी गुना एक्स, हम यहाँ का जो digital sum है उसको मान लेते हैं एक्स इज इक्वल टू, सवाल को छोटा कर रहे थोड़ा सा, अब आते हैं जैसे तीन एक चार गुना यहाँ पे छः दो आठ, और यहाँ पे जो वाट के स्थान का जो डिजिट डिजिट का सम आएगा वो हम मान लेते हैं कि एक्स आ रहा है, बराबर कितना हो जाएगा, ये नौ को हटा देते हैं और आठ एक नौ को हटा देते हैं तो यहाँ पे छः दो आठ बचा, ठीक है। तो यहाँ आठ सौ का बत्तीस हो जाएगा और बत्तीस के digital sum कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, गुना एक्स बराबर आठ। यानी digital sum कहने का मतलब होता है कि सबको हम सिंगल डिजिट में कन्वर्ट करते हैं, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा, आठ बट्टा पाँच। तो क्या आठ बट्टा पाँच हम digital sum निकालना पॉसिबल है? नहीं। तो अभी जस्ट बताएं कि अगर पाँच आ जाए तो हम क्या करेंगे, दो से ऊपर नीचे गुना कर देंगे, या दो आए तो हम लोग पाँच से ऊपर नीचे गुना कर देंगे, चार आएगा तो सात से ऊपर नीचे गुना कर देंगे, और सात आएगा तो हम लोग चार से ऊपर नीचे गुना कर देंगे। तो यहाँ पे नीचे पाँच आए तो हम क्या करते हैं, ऊपर नीचे दो से गुना कर देते हैं। तो अब हमारे पास कितना हो गया, सोलह बट्टा दस। तो नीचे डिजिट का सम एक आ गया, तो हमें क्या ढूंढना है, ऊपर छः एक सात, यानी ऊपर जो है सात डिजिट का सम अंश में सात आ गया। तो हम अब ढूंढेंगे कि डिजिट का सम सात कहाँ पे हो रहा है। तो यहाँ पे छः हो रहा है तो ये नहीं होगा, यहाँ पे डिजिट का सम पाँच हो रहा है ये भी नहीं होगा, तो इसका आंसर सी हो जाएगा क्योंकि यहाँ डिजिट का सम सात हो रहा है, ठीक है। तो जब भी डिवीजन का बात आए तो हम लोग यही करेंगे कि नीचे हर में कोशिश करेंगे एक लाने का। अब एक और सवाल समझते हैं, वहाँ पे क्लियर हो जाएगा। जैसे ये सवाल देखते हैं तो यहाँ पे कितना होता है, चार एक पाँच छः पाँच ग्यारह, डिजिट का सम दो गुना यहाँ पे वाट है तो हम मान लेते हैं एक्स, यहाँ पे डिजिट जो आएगा उसका सम एक्स है, गुना आठ, यानी यहाँ डिजिट का सम आठ is equal to कितना हो रहा है, नौ नौ कट जाएगा तो पाँच चार नौ। हम जीरो नहीं मानकर नौ ही मानते हैं, ठीक है, क्योंकि जीरो मानेंगे तो जीरो से हम डिवाइड करेंगे तो फिर जीरो आ जाएगा, तो हम क्या करते हैं नौ ही मानते हैं समझने के लिए। तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा, नौ बट्टा आठ दूना सोलह, सोलह के डिजिट का सम सात यानी सात आ गया। अभी जस्ट बोले हैं कि अगर नीचे सात रहे तो हम क्या करेंगे, ऊपर नीचे चार से गुना कर देंगे। अगर नीचे सात रहे तो हम क्या करेंगे, चार से गुना कर देंगे, या चार रहेगा तो सात से गुना कर देंगे। तो यहाँ क्या आ जाएगा, छत्तीस, छत्तीस बट्टा अट्ठाईस, तो नीचे आठ दो दस एक हो जाएगा, और यहाँ पे छः तीन नौ हो गया, यानी ऊपर जो डिजिट का सम आया वो नौ आ गया। तो अब हम ऑप्शन में चेक कर लेंगे कहाँ पे डिजिट का सम नौ आ रहा है। तो यहाँ पे आठ आ रहा है, यहाँ पे तीन आ रहा है, यहाँ भी तीन आ रहा है, यहाँ छः आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर ई अठारह हो जाएगा, यहाँ डिजिट का सम नौ हो रहा है। तो ये digital sum था। जैसे ये सवाल है, अगर हम इस परसेंटेज को सॉल्व करने की कोशिश करें तो मिनिमम चार से पाँच मिनट लग सकता है, लेकिन अगर digital sum के माध्यम से सॉल्व करने की कोशिश करें तो बहुत ईजी वे में बहुत जल्दी निकल भी सकता है। जैसे इस सवाल को देखते हैं, एक सवाल खुद से बनाने के लिए दे देंगे। जैसे ये सवाल देखते हैं तो यहाँ डिजिट का सम निकालते हैं तो आठ एक नौ, देखिए परसेंटेज को अगर हम हटाएंगे तो नीचे डबल जीरो आएगा, तो डबल जीरो यानी एक सौ, यानी डिजिट का सम तो एक, एक ही आ रहा है, तो नीचे अगर एक हो तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अब यहाँ आते हैं तो आठ एक नौ ये जीरो हो जाएगा, बच गया दो, गुना, ऑफ मतलब गुना होता है, आठ आठ सोलह यानी छः एक सात माइनस छः एक सात चार ग्यारह, एक एक दो गुना पाँच पाँच दस पंद्रह हो जाएगा, तो पाँच एक छः बराबर दो गुना, और यहाँ पे जो आएगा उसका हम डिजिट का सम मान लेते हैं कि एक्स था, ठीक है। तो ये हो जाएगा सात नौ चौदह, चौदह में चार एक पाँच माइनस छः दो बारह, बारह में दो एक तीन बराबर टू एक्स। तो यहाँ से एक्स बराबर कितना हो जाएगा दो बट्टा दो। जब दो बट्टा दो आ जाए तो हम क्या करेंगे, ऊपर नीचे पाँच पाँच से गुना कर देंगे ताकि नीचे क्या आ जाए, एक आ जाए। तो अगर हम पाँच पाँच से गुना करेंगे तो ऊपर आ जाएगा दस बट्टा दस यानी एक आ गया, डिजिट का सम एक। तो अब हम खोजेंगे कि डिजिट का सम कहाँ पे आ रहा है एक, तो छः चार दस यहाँ पे एक आ जा रहा है, तो इसका आंसर जो है वो ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा। अब हम लोग नेक्स्ट सवाल में देखते हैं, जैसे ये सवाल था तो चार एक पाँच, यहाँ डिजिट का सम पाँच गुना आठ एक नौ और ये बच गया छः डिवाइड बाय दो एक तीन प्लस कितना हो जाएगा तीन एक चार, नौ को हटा देते हैं चार। तो यहाँ कट जाए तो हम काट देंगे, अगर नहीं कटे तो अब हम क्या करेंगे, वही ऊपर नीचे सात रहे तो चार से गुना कर देंगे और तीन रहे तो अगर ऊपर नीचे कहाँ गया, अगर ऊपर नीचे सात रहे तो चार से गुना कर देंगे, सात रहे तो ऊपर नीचे चार से गुना कर देंगे और पाँच रहे तो ऊपर नीचे दो से गुना कर देंगे। अप्रॉक्सीमेशन वैल्यू में ये digital sum काम नहीं देगा। तो तीन एक चार हो जाएगा, तो यहाँ से तीन से दो बार में यानी पाँच दूना दस प्लस चार, तो यहाँ से क्या आ जाएगा चौदह यानी चार एक पाँच, यानी digital sum जो है वो पाँच आ रहा है। तो एक ऑप्शन नंबर ए में digital sum पाँच हो रहा है, इन तीन तीन छः पाँच ग्यारह, यहाँ digital sum दो हो रहा है, यहाँ पे दो एक तीन, यहाँ digital sum तीन हो रहा है, यहाँ पे आठ दो दस तीन तेरह यानी digital sum यहाँ पे चार हो रहा है और पाँच पाँच दस सोलह यहाँ digital sum सात हो रहा है। तो इस तरीके से हम digital sum के माध्यम से कोई भी सवाल को ईजी वे में बना सकते हैं। जैसे ये सब सवाल खुद से प्रैक्टिस कर लेना है। एक सवाल ये रहा और एक सवाल ये रहा, जिससे यही सवाल है। अगर हम इसको देखें तो दो एक तीन एक चार, यहाँ डिजिट का सम चार हो रहा है और यहाँ पे तीन दो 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 चार तीन सात, यहाँ डिजिट का सम सात हो रहा है और यहाँ दो एक तीन छः तीन नौ, यानी डिजिट का सम नौ हो रहा है तो हम इसको जीरो मान लेंगे, यानी सात चार ग्यारह हो गया, यहाँ डिजिट का सम दो हो रहा है और इस दो को इस दो से गुना करेंगे यानी टोटल डिजिट का सम चार आना चाहिए। तो डिजिट का सम चार का कौन सा ऑप्शन में आ रहा है, ऑप्शन नंबर सी में आ रहा है, यानी तीन एक चार, और बाकी किसी भी ऑप्शन में नहीं आ रहा है। ये जो सवाल है वो सी जी एल दो हज़ार सत्रह में पूछा गया था। तो हम digital sum के माध्यम से कोई भी सवाल को ईजी वे में बना सकते हैं, यानी जो लंबा सवाल हो, जैसे ये सवाल रहा, इसी सवाल में अगर हम बनाएंगे तो यहाँ डिजिट का सम कितना हो जाएगा, पाँच एक छः दो आठ प्लस यहाँ पे आठ पाँच तेरह, तीन एक चार हो जाएगा, बाई डिवाइड का मतलब बटा, यहाँ पे दो गुना दो माइनस पाँच तीन आठ गुना दो और बाई यहाँ पे पाँच आ जाएगा, यहाँ डिवाइड बाई पाँच, डिजिट का सम पाँच। अब यहाँ देखिए ये दो से दो कट गया, यानी आठ चार बारह, दो एक तीन हो जाएगा। बारह का हम लोग क्या लिख सकते हैं, तीन लिख सकते हैं, यानी यहाँ डिजिट का सम कितना हो रहा है, तीन हो रहा है। और यहाँ अगर हम देखें तो नीचे पाँच आ जाए तो ऊपर नीचे क्या करेंगे, दो से गुना कर देंगे ताकि नीचे क्या हो जाए, एक हो जाएगा। अब यहाँ डिजिट का सम देखें तो आठ दूना सोलह दूना बत्तीस, ऊपर बत्तीस आ गया, बत्तीस के डिजिट का सम तीन दो पाँच हो रहा है, तो यहाँ पे पाँच तीन आठ आ जा रहा है, यानी टोटल डिजिट का सम कितना आ जा रहा है, आठ आ जा रहा है। सॉरी यहाँ आठ नहीं आएगा, यहाँ पे माइनस है, माइनस है यानी तीन, तीन में से पाँच गया, माइनस दो आ जा रहा है। तो अभी जस्ट बोले हैं कि अगर माइनस में आ जाए तो उस संख्या को माइनस में ले लेना है, नौ घटा देना। अगर हम नौ में से दो घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, सात, यानी यहाँ पे जो डिजिट का सम हो रहा है वो सात हो रहा है। तो एक ही ऑप्शन बी में डिजिट का सम सात हो रहा है, पाँच दो सात। तो इस तरीके से हम digital sum के माध्यम से कोई भी कैलकुलेशन वाला सवाल हो या लंबा सवाल, डेसिमल वाला सवाल हो, ईजी वे में बना सकते हैं। तो बाकी हम लोग अगर आगे सवाल मिलता है तो हम लोग ये डिजिटल कॉन्सेप्ट, digital sum के कॉन्सेप्ट पे और आगे वीडियो कंटिन्यू करेंगे। अब हम लोग आ जाते हैं Remainder theorem पे। देखिए Remainder theorem क्या है कि Remainder theorem मतलब शेषफल प्रमेय। जैसे अगर कोई संख्या है बारह, अगर हम इसको पाँच से भाग देंगे तो कितना शेष बचेगा, यानी पाँच दूना दस, यानी दो शेष बच जाएगा। तो ये जो दो आया ये मेरा क्या आ जाएगा, शेष आ जाएगा, यानी रिमाइंडर आ जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ तो हमको पता था। अब आते हैं एक चीज़ और, जैसे अगर हम लोग इक्कीस को चार से डिवाइड करेंगे तो शेषफल कितना आ जाएगा, बीस बार में लग जाएगा, शेष कितना बच जाएगा, एक बच जाएगा। अगर हम तेईस को तेईस को पाँच से डिवाइड कर देंगे तो पाँच चौका बीस, चार बार में लग जाएगा बीस तक, तो शेष कितना बच जाएगा, तीन बच जाएगा। ये चीज़ तो पता था। अगर हम गलती से ये तेईस को अगर हम लोग गलती से हम एक ज़्यादा बार में लगा देंगे, यानी पाँच बार में लगा देंगे, तब कितना हो जाएगा, पच्चीस। तब हम घटाएंगे तो ये शेष कितना आ जाएगा, माइनस दो आ जाएगा। तब शेष क्या आ जाएगा, माइनस दो। तो, तो हम लोग शेषफल को क्या करते हैं, निगेटिव नहीं रखते हैं। तो अगर शेषफल निगेटिव आ जाए तो कुछ नहीं करना है, भाजक, जिस भाजक से हम लोग भाग देंगे वो भाजक में हम लोग शेष घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा, यानी शेषफल कितना आ गया, तीन आ गया। ठीक है, तो हम लोग अगर शेषफल नेगेटिव में आता है, अगर जैसे अगर हम लोग एक छोटा सा एग्जाम लेते हैं, पच्चीस को अगर हम लोग छः से भाग दे देते हैं, अगर हम एक अधिक बार में लगा, लगा देंगे तो छः पंचे तीस हो जाएगा, तो शेषफल क्या आ जाएगा, शेष कितना आ जाएगा, छः पंचे तीस लगाएंगे तो माइनस पाँच आ जाएगा। तो शेष निगेटिव में नहीं होता है, तो इसीलिए हमें जो भाजक होगा उसमें से घटाना पड़ेगा। तो छः में से अगर हम पाँच घटा देंगे तो शेषफल कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। ठीक है, और वैसे अगर हम छः से पच्चीस में चौबीस बार में लगाएंगे, छः चौका चौबीस, तो कितना आ गया मेरे पास शेष, एक आ गया, शेष एक आ गया। तो वही करना है कि अगर मान चलिए हम एक अधिक बार में लगा देंगे तो यानी शेषफल निगेटिव आ जाएगा। तो निगेटिव शेष जब भी आए तो क्या करना है, जो भागफल होगा उस भागफल में से हम लोग, सॉरी जो भाजक होगा उस भाजक में से हम लोग शेष को घटा देंगे। ये एक कॉन्सेप्ट हुआ। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट थ्योरी क्या है। जैसे एक सवाल दे दें कि बावन प्लस तिरपन, इसको अगर हम दस से डिवाइड करेंगे तो शेषफल क्या आएगा। बावन प्लस तिरपन को अगर हम दस से डिवाइड करेंगे तो शेषफल क्या आएगा। तो पहला काम ये रहेगा कि इस दोनों को अगर हम जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ पाँच। अगर हम इसको दस से डिवाइड करेंगे तो दस देंगे सौ, सौ तक कर जाएगा, तो शेषफल कितना बच जाएगा, पाँच बच जाएगा। ये छोटा सा सवाल था तो हम ईजीली जोड़ लिए, लेकिन अगर यही बड़ा सवाल रहता, अगर यही गुना रह जाता, तब हमें बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ता। तो हम क्या करेंगे, जब भी प्लस रहे तो क्या करना है, जोड़ना नहीं है, हम इस दस से यहाँ भाग लगा के देखेंगे, यहाँ हम भाग लगा के देखेंगे तो यहाँ कितना शेष आएगा, दो शेष आ जाएगा। ठीक है, ये बावन में अगर हम दस से भाग लगा के देखें तो यहाँ क्या आ जाएगा, दो शेष आ जाएगा। फिर ये तिरपन में अगर हम दस से शेष लगा, दस से भाग लगा के देखेंगे तो यहाँ तीन शेष आ जाएगा। तो जो ओवरऑल शेष आया यहाँ दो बचा और यहाँ तीन बचा, इस दोनों के बीच में प्लस का साइन है, तो यानी दो प्लस तीन टोटल पाँच शेष बच जाएगा। ठीक है, तो अगर मान चलिए कोई भी बड़ा सवाल आ जाए तो हम क्या करेंगे, हर जगह अलग अलग शेष निकाल के प्लस रहेगा तो प्लस कर देंगे और माइनस रहेगा तो माइनस कर देंगे और गुना रहेगा तो गुना कर देंगे। ठीक है, जैसे एक सवाल लेते हैं, एक सौ एक गुना एक सौ सत्ताईस, एक सौ एक गुना एक सौ सत्ताईस।
अगर हम इसको 25 से डिवाइड करेंगे तब शेषफल कितना आएगा? 101 गुना एक सौ सत्ताईस को अगर हम लोग 25 से डिवाइड करेंगे तब शेषफल कितना आ जाएगा? अगर हम इस दोनों को गुना करने जाएंगे तो बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इस 25 को 100 से भाग देंगे तो 25 को 101 से भाग देंगे तो 100 तक कट जाएगा, तो यहाँ रिमाइंडर कितना आएगा, यहाँ एक बच जाएगा। और इस 25 को अगर हम यहाँ भाग देंगे तो 25 पंचे एक सौ पच्चीस हो जाएगा और रिमाइंडर यहाँ क्या बच गया, दो बच गया। इस दोनों के बीच में गुना का साइन है, यानी टोटल रिमाइंडर कितना हो जाएगा, वन गुने दो, यानी टोटल रिमाइंडर दो आ जाएगा। ठीक है, एक और सवाल देखते हैं, जैसे अगर चार सौ बहत्तर छोटा छोटा ही अंक लेते हैं अभी, जैसे तीन सौ तीन सौ बीस प्लस चार सौ पैंसठ प्लस आठ सौ पंद्रह, इसको अगर हम लोग कितना से डिवाइड करें, चार से डिवाइड करें, तब कितना शेष आएगा। अगर हम बीच में माइनस रख लेते हैं, ये बीच में माइनस रख लेते हैं, अगर हम इसको चार से डिवाइड करें तो कितना शेष आएगा। तो अगर हम यहाँ चार से डिवाइड करेंगे तो चार अट्ठे बत्तीस, तीन सौ बीस टोटल कट जाएगा, यहाँ जीरो शेष बचेगा। अगर यहाँ डिवाइड करें तो लास्ट का दो अंक हम लोग देख लेते हैं, तो सोलह चौका चौंसठ, यानी यहाँ एक शेष बच रहा है। अगर यहाँ देखें तो यानी चार तिया बारह, यहाँ पे तीन शेष बच रहा है। तो जीरो प्लस एक माइनस तीन, यानी ओवरऑल जो शेष आया वो कितना आ गया, माइनस दो आ गया। तो जब भी शेष, एक मिनट, एक्चुअली यहाँ पे इतना नहीं रखना पड़ेगा, इसको सात सौ बीस कर देते हैं, क्योंकि ये संख्या निगेटिव हो जाएगा ना, तो यहाँ सात सौ बीस कर देते हैं, सात सौ बीस, अब संख्या पॉजिटिव रहेगा। तो यहाँ भी जीरो शेष बचा, यहाँ एक शेष बचा और यहाँ तीन शेष बचा। तो यहाँ पे ओवरऑल कितना शेष बच गया, माइनस दो। तो जब भी संख्या निगेटिव आए, यानी शेष निगेटिव में आए, तो हम लोग निगेटिव नहीं रखते हैं, इस निगेटिव शेषफल को क्या करते हैं, भाजक में से घटा देते हैं। अगर चार में से हम दो घटा देंगे तो निगेटिव से तो शेष कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। ठीक है, तो इसी तरीके से सवाल बनाएंगे। जैसे अगर हमें पाँच का स्क्वायर को अगर हम लोग तीन से भागा देंगे तो कितना शेष बचेगा, पाँच के स्क्वायर को अगर हम लोग तीन से भाग देंगे तो कितना शेष बचेगा। सबसे पहले हम क्या करते हैं, पाँच को तीन से भाग देंगे तो दो शेष बचेगा, लेकिन उस पर तो स्क्वायर भी तो है ना, यानी यानी दो का स्क्वायर शेष बच जाएगा, यानी दो का स्क्वायर कितना होता है, चार शेष बचेगा। तो कभी भी शेष भाजक से बड़ा नहीं होता है। ठीक है, तो फिर चार को क्या करना पड़ेगा, तीन से भाग देना पड़ेगा, तो शेष कितना बच जाएगा, एक बच जाएगा, शेष एक बच जाएगा। तो अगर वैसे भी देखें तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस को तीन से भागा दिए तो तीन अट्ठे चौबीस कट जाएगा और शेष एक बचेगा। तो इस तरीके से पावर रहे या गुना रहे या मल्टीप्लाई रहे, कुछ नहीं करना है, हर जगह अलग अलग शेष निकाल के प्लस रहेगा तो प्लस कर देंगे, माइनस रहेगा तो माइनस कर देंगे। अगर निगेटिव शेष आए तो क्या करेंगे, उसको भाजक में से घटा देंगे। अब हम कुछ सवाल लेंगे तो क्लियर हो जाएगा।
जैसे ये सवाल लिख ले, तीन के क्यूब में से अगर हम चार से भाग देने पर शेषफल क्या प्राप्त होगा। जैसे तीन के क्यूब को अगर हम चार से भाग देंगे तो बहुत बहुत लोग इसको फार्मूला से बनाते हैं। अगर एक पावर एन को अगर हम ए प्लस वन से भाग देंगे तो ए अगर ऑड हो यानी विषम संख्या हो, ए नहीं एन अगर विषम संख्या हो, एन विषम, तो शेषफल कितना बचेगा वो याद कर लेते। फिर एन सम संख्या हो तो शेषफल एक बचेगा, और एन अगर विषम संख्या हो तो शेषफल कितना बच जाएगा, ए माइनस वन बचेगा। तो इसको बहुत लोग याद कर लेते हैं और बाद में जाके कन्फ्यूजन हो जाता है कि कभी क्या शेष बचेगा, तो उस कन्फ्यूजन को दूर कर देते हैं। जैसे अगर तीन का क्यूब को चार से भाग देंगे तो सबसे पहले हम देखते हैं कि चार को अगर हम तीन से भाग देंगे तो माइनस एक शेष बचेगा, और उसके पावर कितना है, तीन है, तो यानी माइनस एक के पावर तीन कितना हो गया, माइनस एक ही हुआ। अभी जस्ट बोले हैं कि अगर शेषफल निगेटिव आए तो उस शेषफल को निगेटिव नहीं रखना है, क्या करना है, भाजक में से घटा देना है। अगर हम चार में से घटाएंगे तो इसका आंसर हो जाएगा वो तीन हो जाएगा। ठीक है, तो वही बोल रहा है अगर एन विषम संख्या हो तो जो शेषफल आएगा वो ए माइनस वन आ जाएगा। तो एक बदले में तीन था तो तीन, सॉरी एक, एक बदले में यहाँ पे चार था, तो शेषफल जो है वो ए ही बचेगा यहाँ पे, सॉरी ए बचेगा। तो ये कन्फ्यूजन रहता है हमेशा, तो इसको हम दूर कर देते हैं। कुछ नहीं करना है, इस सब इस सब के चक्कर में रहना है। बस क्या करना, जैसे छः के पावर तीन को अगर हम सात से डिवाइड करेंगे, छः के पावर तीन को सात से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे कितना शेष बचेगा, माइनस एक। अगर हम छः को सात से डिवाइड करेंगे तो माइनस एक शेष बचा, यानी माइनस एक का क्यूब कितना हो जाएगा, एक माइनस एक, और शेषफल निगेटिव में रहता नहीं है तो हम क्या करेंगे, भाजक में से अगर हम इसको घटाएंगे तो मेरे पास कितना आ जाएगा आंसर, छः आ जाएगा। यानी इस एक्सप्रेशन को अगर हम भाग देंगे तो शेषफल कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा। ठीक है, तो उसी तरह इस दोनों सवाल को खुद से बना लेना है। एक सवाल और देखते हैं, जैसे तीन के स्क्वायर को अगर हम चार से भाग देंगे, तीन के स्क्वायर को अगर हम चार से भाग देंगे, सबसे पहले अगर हम तीन को चार से भाग देंगे तो माइनस एक शेष बचेगा और उस पर स्क्वायर भी है तो माइनस एक का स्क्वायर कितना होता है, एक, यानी तीन के स्क्वायर को अगर हम चार से भाग देंगे तो शेषफल कितना आ रहा है, एक आ रहा है। पॉजिटिव एक आया क्योंकि माइनस के पावर अगर सम संख्या है तो वो पॉजिटिव हो जाता है, तो पॉजिटिव एक आया, जब पॉजिटिव एक आया तो ठीक है, तो एक ही शेष बचेगा। तो अगर यहाँ पे देखें चार के स्क्वायर को अगर हम पाँच से भाग दें तो चार के स्क्वायर को अगर हम पाँच से भाग देंगे तो यह क्या हो जाएगा, अगर हम चार को पाँच से भाग देंगे तो माइनस एक शेष बचेगा, यानी माइनस एक का स्क्वायर शेष बचेगा, यानी माइनस एक का स्क्वायर कितना हो जाता है, एक हो जाता है, यानी इसका जो शेष आएगा वो क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा। तो जो फार्मूला है वो फार्मूला भी लिख लेते हैं जो लोग फार्मूला बनाना चाहते हैं। जैसे ए के पावर एन को ए प्लस वन से अगर हम लोग भाग देते हैं, एक पावर एन को क्या करते हैं, ए प्लस वन से भाग देते हैं, तब जो शेष होता है एन अगर विषम संख्या हो, एन अगर विषम संख्या हो तो शेष बचेगा ए, ये जो ए होगा वही शेष बच जाएगा। एन अगर सम संख्या हो तो शेष क्या बचेगा, एक बचेगा, हर स्थिति में एक बचेगा। अगर a to the power n को ए प्लस वन से डिवाइड करते हैं, यानी पावर में अगर विषम संख्या है तो शेषफल जो संख्या है वही बच जाएगा, और अगर एन सम संख्या है तो जो शेषफल होगा वो एक बच जाएगा, क्योंकि क्योंकि माइनस एक शेष बचेगा तो माइनस एक के पावर सम संख्या तो वो उसको पॉजिटिव एक बना देगा। जैसे एक सवाल देखते हैं, दो के क्यूब प्लस वन को अगर हम तीन से भाग देते हैं, दो के क्यूब प्लस वन को अगर हम लोग तीन से भाग देते हैं, ठीक है, तो अगर हम इसको तीन से भाग देंगे तो क्या बचेगा, माइनस एक बचेगा, माइनस एक का क्यूब बचेगा अगर हम तीन को दो से भाग देंगे, और यहाँ क्या बचेगा, प्लस एक बचेगा। तो माइनस एक का क्यूब कितना होता है, माइनस एक, और यहाँ पे प्लस एक, तो माइनस एक प्लस एक जीरो, इन तो जी शेष कितना बचेगा वो जीरो बच जाएगा। जिससे अगर हम ये एक्सप्रेशन लेते हैं, दो सौ पैंतालीस नंबर सवाल देखते हैं, तीन के क्यूब प्लस वन को अगर हम लोग चार से भाग देते हैं, ठीक है, तो अगर हम इसको चार से भाग देंगे तो ये क्या हो जाएगा, माइनस एक बचेगा, और माइनस एक का क्यूब और यहाँ पे प्लस एक शेष बचेगा, तो माइनस एक का क्यूब माइनस एक और प्लस एक, यानी टोटल शेष कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। इसका भी फार्मूला होता है अलग से, वो भी हम बता देंगे आगे। पहले अभी हम लोग बेसिक से बनाना सीखते हैं, उसके बाद फार्मूला तो लिखा ही देंगे। अब जैसे ये सवाल देखते हैं, पच्चीस के पावर पच्चीस प्लस पच्चीस, इसको अगर हम छब्बीस से भाग देंगे तब शेष क्या बचेगा। जैसे अगर हम इसको भाग देंगे, मैं पच्चीस को छब्बीस से भाग देंगे तो कितना शेष बचेगा, माइनस एक के पावर पच्चीस, और यहाँ अगर हम भाग देंगे तो यहाँ कितना शेष बचेगा, माइनस एक। पच्चीस को अगर हम छब्बीस से भाग देंगे तो माइनस एक शेष बचेगा, तो माइनस एक के पावर विषम संख्या, तो माइनस एक और माइनस एक, टोटल माइनस दो शेष बच गया, और शेष निगेटिव में रहता नहीं है तो हम क्या करेंगे, इस भाजक से घटा देंगे, यानी छब्बीस में से दो घटाएंगे तो शेष कितना आ जाएगा, चौबीस आ जाएगा। ठीक है, तो इसी तरह से हम लोग शेष को निगेटिव में भी ले जाएंगे, और निगेटिव में अगर जा रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, जाने देंगे, उसको बाद में हम क्या करेंगे, पॉजिटिव में भाजक से घटा के पॉजिटिव में कन्वर्ट कर देंगे। जैसे दो सौ अड़तालीस देखते हैं, ग्यारह का पावर ग्यारह प्लस ग्यारह को अगर हम लोग बारह से डिवाइड करेंगे, अगर हम यहाँ डिवाइड करेंगे तो माइनस एक शेष बचेगा और माइनस एक के पावर विषम संख्या तो माइनस एक ही आएगा, और यहाँ भी अगर हम डिवाइड करेंगे तो यहाँ भी माइनस एक बचेगा, तो ओवरऑल शेष जो है वो माइनस दो बच गया। तो माइनस शेष निगेटिव में होता नहीं, तो हम क्या करेंगे, बारह में से दो घटा देंगे, तो यानी इसका जो आंसर होगा वो दस हो जाएगा, यानी इस सवाल का आंसर दस हो जाएगा।
ठीक है, बाकी तीन सवाल खुद से प्रैक्टिस कर लेना है। अब नेक्स्ट देखते हैं, जैसे ये व्यंजक को अगर हम सात से डिवाइड करेंगे तब शेषफल कितना होगा, यानी छः के पावर छः इसके होल टू the power छः प्लस छः को अगर हम लोग सात से डिवाइड करेंगे, ठीक है, तो यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ कितना शेष बच रहा है, माइनस एक शेष बच रहा है। तो माइनस एक के पावर सम संख्या है तो छः और उसके पावर छः है, प्लस यहाँ भी माइनस एक शेष बचेगा। अगर माइनस एक के पावर सम संख्या तो ये क्या हो जाता है, पॉजिटिव एक हो जाएगा, और यहाँ पे माइनस एक बराबर जीरो, यानी अगर हम इसको भाग देंगे तो कितना शेष बच जाएगा, जीरो शेष बच जाएगा। जैसे एक सवाल और लेते हैं, ये सवाल देखते हैं, चार के पावर चार होल टू the power चार प्लस चार को अगर हम पाँच से डिवाइड करेंगे तो अगर यहाँ हम भाग देंगे, यहाँ भाग देंगे तो माइनस एक शेष बचेगा, माइनस एक के पावर चार होल टू the power चार और प्लस अगर हम इसको निगेटिव नहीं रखेंगे तो यहाँ चार का चार शेष बच जाएगा। अगर बाय the way हम इसको पॉजिटिव में ही रखना चाहते हैं, इस चार को माइनस एक नहीं कन्वर्ट करना चाहते, पॉजिटिव में रखना चाहते हैं तो यहाँ चार शेष बचेगा, या फिर माइनस एक भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। माइनस एक के पावर विषम संख्या, माइनस एक के पावर सम संख्या, तो ये हो जाएगा प्लस एक और यहाँ पे प्लस चार, यानी टोटल शेष पाँच आ गया। तो जो शेष होता है वो भाजक से या तो छोटा होता है, भाजक से हमेशा छोटा होता है, भाजक के बराबर भी नहीं होता है। तो अगर हम पाँच को पाँच से डिवाइड करें तो कितना शेष आएगा, जीरो, यानी इसका जो आंसर होगा वो भी जीरो हो जाएगा। बाकी दो सौ तिरपन और दो सौ चौवन खुद से प्रैक्टिस कर लेना है। अब नेक्स्ट देखते हैं, जैसे ये सवाल पाँच का स्क्वायर माइनस एक को अगर हम लोग पाँच से डिवाइड करेंगे, देखिए अगर यहाँ हम पाँच से डिवाइड करेंगे तो मेरे पास शेष कितना बचेगा, जीरो बच जाएगा। पाँच के स्क्वायर को अगर हम पाँच से डिवाइड करेंगे और अगर हम इसको डिवाइड करेंगे तो यहाँ माइनस एक शेष बचेगा, यानी ओवरऑल शेष मेरे पास माइनस एक आया। तो हम शेषफल को क्या करते हैं, निगेटिव में नहीं रखते हैं, शेषफल को निगेटिव में नहीं रखते हैं। और जब भी शेषफल अगर निगेटिव में आए तो हम क्या करेंगे, भाजक में से घटा देंगे, तो पाँच में से घटाएंगे तो इसका जो आंसर होगा वो चार हो जाएगा। जैसे एक सवाल और देख लेते हैं, जैसे पाँच के क्यूब, वैसे भी अगर देखें तो पाँच का स्क्वायर कितना होता है, पच्चीस माइनस एक, यानी तो चौबीस हो गया। चौबीस को अगर हम पाँच से डिवाइड करेंगे तो मेरे पास शेष चार ही तो आ रहा है ना। तो शेषफल को निगेटिव में भी ले जाकर बना सकते हैं, बाद में हम क्या करेंगे, पॉजिटिव कर लेंगे भाजक से घटा के। जैसे पाँच के क्यूब माइनस एक को अगर हम पाँच से भाग देंगे तो शेषफल क्या आएगा, जैसे पाँच के क्यूब माइनस एक को अगर हम पाँच से भाग देंगे, यहाँ पाँच से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, शेष जीरो आ जाएगा, और यहाँ पाँच से भाग देंगे तो शेष कितना आ जाएगा, माइनस एक। तो ओवरऑल शेष माइनस एक आया और शेष निगेटिव में रहता नहीं है तो उसको हम क्या करेंगे, भाजक से घटा देंगे। तो भाजक से घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच में से गया तो चार। बाकी तीन सवाल खुद से प्रैक्टिस कर लेना है। नेक्स्ट आते हैं, जैसे तीन के पावर चार प्लस वन को अगर हम तीन से भाग देंगे तो यहाँ भाग देंगे तो कितना बचेगा, जीरो शेष बचेगा, क्योंकि तीन तीन तो कट जाएगा, प्लस यहाँ एक शेष बचेगा, तो ओवरऑल कितना शेष बच गया, एक शेष बच गया। तो इस सब टाइप के सवाल में कुछ है नहीं, दोनों बगल अलग अलग भाग शेष निकाल के ऐड कर देंगे। जैसे इसको तीन के क्यूब प्लस वन को अगर हम तीन से भाग देंगे तो यहाँ भाग देंगे तो कितना शेष बचेगा, जीरो, और यहाँ भाग देंगे तो कितना शेष बचा, एक, तो ओवरऑल शेष कितना बचा, एक बच गया। अब जैसे नेक्स्ट सवाल आते हैं, पाँच का क्यूब प्लस वन निम्नलिखित में से किससे पूर्णतः विभाजित होगा। यहाँ पे ऑप्शन से भी हम लोग बना सकते हैं या फिर ऑप्शन से भी बना सकते हैं या फिर एक फार्मूला से भी हम लोग इसको बना सकते हैं। जैसे इस सवाल को छोटा कर दें, जैसे आते हैं, अगर A cube plus B cube यानी ए क्यूब बी क्यूब नहीं करते हैं, ए प्लस बी जो है ए के पावर एन प्लस बी के पावर एन, इस तरह के इक्वेशन दिया जाए, अगर एन विषम संख्या है, एन विषम संख्या है तो वो एन प्लस वन से विभाजित होगा, एन प्लस वन से विभाजित होगा। अगर एन सम संख्या है, अगर एन सम संख्या है तो ए अगर सम संख्या हो तो यहाँ पे कोई पॉसिबल नहीं होगा, शेषफल यहाँ पे पॉसिबल नहीं होगा। अगर ए के पावर एन प्लस बी के पावर एन में अगर एन विषम संख्या हो तो वो किससे डिविजिबल होगा, सॉरी एन प्लस वन से नहीं, ए प्लस बी से डिविजिबल होगा, ए प्लस बी से कटेगा। ठीक है, तो यहाँ पे पाँच का क्यूब प्लस वन का क्यूब इसको लिख सकते हैं, यानी एक ए के पावर एन प्लस बी के पावर एन किससे कटेगा, छः से कट जाएगा, यानी ए प्लस बी से कटेगा, तो जो इसका आंसर होगा वो छः हो जाएगा। तो हमेशा ध्यान रखेंगे कि ए के पावर एन प्लस बी के पावर एन में अगर एन विषम संख्या है तो वो हमेशा किससे कटेगा, ए प्लस बी से विभाजित होगा, ए प्लस बी से विभाजित होगा। अगर बाय the way ये चीज़ हम लोग नहीं समझे तो अगर हम इसको कैसे बनाएंगे, जैसे अगर हम छः से इसको काटेंगे तो यहाँ पे छः से माइनस एक शेष बच जाएगा, यहाँ पे प्लस एक शेष बचेगा, तो ओवरऑल शेष मेरे पास जीरो आ गया, तो जीरो आ गया शेष, तो इसका मतलब वो संख्या उससे पूर्णतः विभाजित हो जाएगा। अगर फार्मूला याद रखना है तो फार्मूला याद रखेंगे, बहुत काम का चीज़ है ये फार्मूला। ए के पावर एन प्लस बी के पावर एन में अगर एन विषम संख्या है तो किससे कटेगा, हमेशा ए प्लस बी से कटेगा। जैसे चार का क्यूब अब प्लस वन का क्यूब, ये किससे कटेगा, ए प्लस बी यानी चार एक पाँच से कट जाएगा हमेशा। जैसे यहाँ पे सात का क्यूब प्लस वन का क्यूब, तो यहाँ पे जो एन है वो विषम संख्या है क्यूब, तो ये हमेशा किससे कटेगा, सात प्लस एक आठ से कटेगा। यानी पावर में कुछ भी रहे, जैसे अगर छब्बीस नंबर सवाल देखते हैं, पाँच के पावर पच्चीस प्लस वन, पावर कुछ भी रहे वो हमेशा क्या कटेगा, जैसे ये एक के पावर पच्चीस कर सकते हैं इसको, तो ये हमेशा किससे विभाजित होगा, पाँच प्लस एक यानी छः से विभाजित हो जाएगा, यानी इसका जो आंसर होगा वो छः से विभाजित हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। तो याद रखेंगे अगर ए के पावर एन प्लस बी के पावर एन में अगर एन विषम संख्या हो तो हमेशा ए प्लस बी से विभाजित होगा। जैसे यहाँ पे है पैंतीस के पावर ग्यारह प्लस वन, यानी एक के पावर ग्यारह भी तो कर सकते हैं इसको, तो ए के पावर एन प्लस बी के पावर एन हमेशा किससे विभाजित होगा, ए प्लस बी यानी पैंतीस प्लस एक छत्तीस से विभाजित होगा, इसका जो आंसर होगा वो छत्तीस हो जाएगा। इसी का एग्जाम्पल ले लेते हैं, पच्चीस का क्यूब प्लस वन का क्यूब लिख सकते हैं इसको, तो ए के पावर एन प्लस बी के पावर एन, अगर एन विषम संख्या है तो ए प्लस बी से विभाजित होगा, तो जो इसका आंसर होगा वो पच्चीस प्लस एक छब्बीस से विभाजित हो जाएगा। बाकी दो सवाल खुद से प्रैक्टिस कर लेना है। अब नेक्स्ट सवाल आते हैं, अगर ए के पावर एन माइनस बी के पावर एन, अगर माइनस वाला सवाल आ जाए, अगर एन विषम संख्या है, एन विषम संख्या है, तब ये क्या होगा, ए माइनस बी से कटेगा, ए माइनस बी से विभाजित होगा। कब, जब एन विषम संख्या है। इस सबको हम एक कॉपी में बना लेंगे, एक जगह कलेक्ट कर लेंगे, सुविधा रहेगा। अगर ए के पावर एन माइनस बी के पावर एन में अगर एन विषम संख्या है तो ए माइनस बी से विभाजित होगा। अगर यही एन सम संख्या रहता है, एन सम संख्या, तब ये क्या होता है कि ए प्लस बी से भी विभाजित होता तथा ए माइनस बी से भी विभाजित होता। तो यहाँ ए के पावर एन माइनस बी के पावर एन यानी उनचास के पावर पंद्रह माइनस एक के पावर पंद्रह लिख सकते हैं इसको, एक कुछ भी पावर है वही, तो ये किससे विभाजित होगा, ए माइनस बी यानी उनचास में से गया अड़तालीस, यानी ये संख्या किससे विभाजित होगा, अड़तालीस ऑप्शन में रहता तो अड़तालीस होगा, लेकिन अड़तालीस का जो फैक्टर आठ है तो आठ इसका आंसर हो जाएगा। तो इस फार्मूला के माध्यम से इस सवाल को बना सकते हैं। जैसे अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं, यहाँ पैंतीस के पावर पाँच और माइनस एक के पावर पाँच लिख सकते हैं, एक के पावर कुछ भी रहेगा तो वो वही संख्या होता है। तो किससे पूर्णतः विभाजित होगी, तो अगर एन विषम संख्या रहता है तो ए माइनस बी यानी पैंतीस माइनस एक यानी चौंतीस से पूर्णतः विभाजित होगी। अगर चौंतीस ऑप्शन में दिया गया ठीक है, नहीं तो चौंतीस का जो भी फैक्टर होगा सत्रह हो जाए चाहे दो हो जाए, उससे भी पूर्णतः विभाजित हो जाएगा। जो इसका आंसर होगा वो सत्रह हो जाएगा। बाकी दो सौ इकहत्तर दो सौ बहत्तर खुद से प्रैक्टिस कर लेना है। अब नेक्स्ट सवाल आते हैं, जैसे पच्चीस के पावर पाँच को अगर हम छः से डिवाइड करेंगे छः से। तो ये कितना बार में लगेगा, चार बार में लग जाएगा, छः चौका चौबीस। तो शेष कितना देगा, एक के पावर पाँच देगा। तो एक के पावर पाँच कितना होता है, एक, यानी ये जो शेष देगा वो कितना दे देगा, एक दे देगा। जैसे अगर हम सोलह के पावर चार को पाँच से डिवाइड करेंगे तो ये सोलह सोलह को पाँच से डिवाइड करेंगे तो एक शेष आएगा, यानी एक के पावर चार शेष आएगा। एक के पावर चार कितना होता है, एक, यानी ओवरऑल जो शेष आएगा इसका एक आ जाएगा। तो इसी तरह से दो सौ चौहत्तर, दो सौ पचहत्तर खुद से बना लेना है। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। जैसे सत्ताईस के क्यूब को चार से भाग दे रहे हैं, सत्ताईस का क्यूब सो चार से भाग दे रहे हैं, तो हम क्या कर रहे हैं, सात चौका अट्ठाईस, एक अधिक बार में लगा रहे हैं। अगर हम अट्ठाईस बार में लगाएं, अट्ठाईस तक लगाएंगे तो माइनस एक शेष बचेगा, यानी माइनस एक का क्यूब शेष बचेगा। तो माइनस एक का क्यूब कितना होता है, माइनस एक, यानी जो शेषफल आएगा वो माइनस एक आ गया। शेषफल को निगेटिव में रखना नहीं है, अगर जब निगेटिव आए तो भाजक में से घटा देंगे। अगर चार में से एक घटाएंगे तो ये कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा, यानी इसका जो आंसर होगा वो तीन हो जाएगा। जैसे अगर हम दो सौ छिहत्तर नंबर सवाल देखिए, ये सवाल आठ के क्यूब को अगर हम तीन से भाग देंगे तो हम क्या करते हैं, एक एक्स्ट्रा बार में लगा देते हैं। तीन तिया नौ, नौ बार में लगाएंगे, अगर तीन बार में लगाएंगे तो नौ तक जाएगा, तो यानी माइनस एक शेष बचेगा, यानी माइनस एक का क्यूब शेष बच जाएगा। आठ तो माइनस एक शेष देगा, तो माइनस एक और पावर में तो तीन भी है, तो माइनस एक का क्यूब शेष दे देगा, यानी ओवरऑल माइनस एक शेष देगा। तो अगर शेषफल नेगेटिव में आए तो क्या करना है, उसको भाजक में से घटा देना है, तीन में से गया तो इसका जो आंसर होगा वो दो हो जाएगा। ठीक है, अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। बाकी ये दोनों दोनों सवाल खुद से बना लेना है। जैसे तीन के पावर पंद्रह प्लस एक को अट्ठाईस से भाग देंगे, यानी तीन के पावर पंद्रह प्लस एक को अट्ठाईस से भाग देंगे। तो सबसे पहले क्या करना है कि पावर को ऐसे टर्म में ले जाना है कि ये अट्ठाईस के आगे पीछे चला जाए, यानी एक आगे पीछे चला जाए। तो अगर हम इसको एक आगे पीछे इसलिए जाए ताकि अगर एक के पावर कुछ भी रहे तो वो एक ही आता है। ठीक है, तो ये पावर को हम उसके अप्रॉक्स में ले जाएंगे कि ये अट्ठाईस के अप्रॉक्स में चला जाए। तो हम इसको लिख सकते हैं तीन का क्यूब के पावर पाँच, यानी तीन पंचे पंद्रह, इसको दो भाग में, पंद्रह को दो भाग में ब्रेक कर दिए, तीन गुने पाँच पावर, तीन गुने पाँच में ब्रेक कर दिए बट्टा एक, और इसको हम अट्ठाईस से डिवाइड कर रहे हैं। तो तीन का पावर तीन कितना होता है, सत्ताईस के पावर पाँच प्लस एक को अगर हम अट्ठाईस से भाग देंगे तो अगर हम सत्ताईस को अट्ठाईस से भाग देंगे तो माइनस एक के पावर सात पाँच शेष बच जाएगा और यहाँ पे एक शेष बचेगा। तो ओवरऑल कितना बचेगा, यहाँ पे माइनस एक और प्लस एक, यानी जीरो शेष बच जाएगा, यानी यहाँ पे जो होगा वो जीरो शेष हो जाएगा। तो हमें क्या करना है कि पावर को संख्या के एक प्लस माइनस एक के अप्रॉक्स में ले जाना रहता है। उससे क्या होगा कि सवाल इजी वे में बन जाएगा, क्योंकि माइनस एक के पावर कुछ भी रहेगा तो वो मतलब ईजीली निकल जाएगा। जैसे दो के पावर नौ को अगर हम प्लस वन को नौ से डिवाइड कर रहे हैं तो हम क्या करते हैं, इस संख्या को लिख सकते हैं दो का क्यूब का cube plus one divide by नौ, तो दो का क्यूब कितना होता है आठ प्लस वन, आठ का क्यूब प्लस वन बाय नौ। अगर हम यहाँ भाग देंगे तो माइनस एक शेष बचेगा, और यहाँ भाग देंगे तो प्लस एक और माइनस एक और प्लस एक कितना होता है जीरो। तो जो ओवरऑल शेष बचेगा इसका जीरो हो जाएगा। बाकी दो सौ अस्सी और दो सौ इक्यासी खुद से बना लेना है। जैसे छः के स्क्वायर को पाँच से भाग देंगे तो ये तो इजी सवाल है, यानी छः छः को पाँच से भाग देंगे एक, यानी एक का स्क्वायर शेष बचेगा तो यानी एक शेष बच जाएगा, यानी यहाँ पे जो ऑप्शन होगा वो बी नंबर हो जाएगा। जैसे चार के स्क्वायर को तीन से भाग देना है तो चार को तीन से भाग देंगे तो एक, यानी एक का स्क्वायर शेष बचेगा तो कितना बच जाएगा, एक शेष बच जाएगा, तो इसका जो है वो एक शेष बचेगा। जैसे यहाँ पे पाँच का क्यूब प्लस दो को अगर हम चार से भाग देंगे तो यहाँ पे कितना शेष बचेगा, एक शेष बचेगा, और यहाँ कितना शेष बचेगा, क्योंकि पाँच के पाँच को चार से भाग देंगे एक, एक का क्यूब एक ही होता है, और यहाँ कितना शेष बच जाएगा, दो बच जाएगा, तो ओवरऑल शेष जो है वो तीन बचेगा, यानी इसका जो आंसर होगा वो तीन हो जाएगा। जैसे अगर छः का क्यूब प्लस तीन को पाँच से भाग देंगे तो यहाँ कितना शेष बचेगा, एक, एक का क्यूब कितना होता है एक, यानी यहाँ एक शेष बच गया, और यहाँ कितना शेष बच गया, तीन बच गया, तो टोटल शेष कितना बच गया, चार बच गया, यानी इसका जो शेषफल होगा वो चार हो जाएगा। अब जैसे सात के पावर ग्यारह को चार से भाग देने पर शेषफल क्या आएगा, सात के पावर ग्यारह को चार से भाग देने पर, तो हम क्या करते हैं, चार से एक एक्स्ट्रा बार लगा देते हैं, चार दूना आठ, तो माइनस एक के पावर ग्यारह शेष बच जाएगा, तो माइनस एक के पावर ग्यारह कितना होता है, माइनस एक, क्योंकि माइनस के पावर विषम संख्या, यानी ओवरऑल शेष मेरे पास कितना आ गया, माइनस में एक। तो हम शेषफल को निगेटिव में नहीं रखते हैं, जब भी शेषफल निगेटिव आए तो हम क्या करते हैं, भाजक में से घटा देते हैं, तो चार में से एक घटाएंगे तो तीन आ जाएगा, यानी इसका जो शेष आएगा वो तीन आ जाएगा। जैसे नौ के पावर नौ को अगर हम लोग पाँच से डिवाइड करेंगे तो यहाँ हम एक एक्स्ट्रा बार लगाएंगे तो माइनस एक शेष बचेगा, यानी माइनस एक के पावर नौ शेष बचेगा, तो माइनस एक शेष बच गया। तो शेषफल को हम लोग निगेटिव में नहीं रखते, जब भी निगेटिव शेष आए तो भाजक में से घटा देंगे, यानी पाँच में से घटाएंगे तो यानी इसका जो शेष आएगा वो चार आ जाएगा। बाकी दो सवाल खुद से बना लेना है।
अब नेक्स्ट सवाल, तीन के पावर एक सौ तेईस को पाँच से डिवाइड करने पर कितना से, तो हम क्या करते हैं कि इसको हम ऐसे टर्म में तोड़ते हैं कि ताकि प्लस या माइनस एक में ये रहें। जैसे यहाँ दो माइनस दो में है तो माइनस दो का पावर एक सौ तेईस करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा लंबा चला जाएगा। तो हम लोग इसको ऐसे फॉर्म ब्रेक करना है कि प्लस या माइनस एक में रहें। तो हम क्या करेंगे, इसको तीन का स्क्वायर कर सकते हैं, तीन का स्क्वायर यानी पाँच दूना दस के प्लस माइनस एक में आ जाएगा, यानी तीन के स्क्वायर गुने साठ यानी इकसठ कर देते हैं यहाँ पे, और प्लस तीन के पावर एक कर देते हैं। तो ये क्या हो गया कि इकसठ दूना कितना हो जाएगा, एक सौ बाईस और प्लस एक एक सौ तेईस हो जाएगा, डिवाइड बाय पाँच। हम प्लस माइनस एक के फॉर्म में ब्रेक करने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, नौ के पावर इकसठ प्लस तीन डिवाइड बाय पाँच ये हो जाएगा। अगर हम नौ को नौ को पाँच से डिवाइड करने की कोशिश करें तो माइनस एक के पावर इकसठ शेष बचेगा, यानी दो बार में अगर लगाएंगे तो यानी प्लस तीन, तो यहाँ कितना शेष बचेगा, माइनस एक बचेगा, और यहाँ कितना शेष बचेगा, तीन बचेगा। तो ओवरऑल जो शेष आएगा वो कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा, यानी इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर सी दो हो जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग देख लिए यानी शेषफल कैसे निकालते हैं। हम लोग निगेटिव में भी निकाल सकते हैं शेष और पॉजिटिव में भी निकाल सकते हैं। अगर निगेटिव में शेष आए तो हम क्या करेंगे, भाजक से घटा देंगे। अब कुछ और सवाल हैं जो शेषफल से रिलेटेड है, उसको भी देखते हैं।